नमस्कार देनक्षिव्ट चाइम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दश्यकों कुछ दिन पहले हमने आपको गवर्मेडिकल कॉलेज में एक घटना करम सामने लाया था जो की अरनिया के सोरोचा पिंडी का जो वाक्या था और ऐसा घटना थी जो दिल दहला देने वा और उसके बाद वह चार लोग बताया जा रहे थे जो जो समय वहां पर पहुचे थे जब जगदीश के साथ जगदीश को काटकर फैंक दिया गया था और बकरियां दूसरे के खेत में चली गई थी तो उन चार लोगों ने जगदीश को पहले तो मोटर साइकल से हीट किया े उसके बाद काटधा उसके बाद सिर्मे क्रायी निकल यहां की क्वारा में ने मिलीडिकल कालेज में पहले दिन मामले के बारे दृट दी और उसके बाद उन्हों के दूसरी पुरी घटना तो फिलार रात को लगबाग 11 से 12 बजे के बीच पुलीस की पुरी टीम जो एसपी जो है रूलर यानिके एड़कॉर्टर जो है इशाद रात और उनके निर्टेतर में वो जब पुरी टीम को भेजते हैं और यहां पर गौर्मन मेडिकल कॉलेज में तो वहां पर उड़के पिता का ब्यान लिया जाता है पर उसमें जगदीश की हालत बरी क्रिटिकल बताई जा रही थी अल्टिमेटली तीन लोगों को पहले गिरफ्तार किया था पुलीस के कड़े परियासों से क्योंकि वो परिवार जिन्हों ने मारा था जगदीश राज को जान ल आक दो लंबए हैं एक ना एक दिन गिरेबान तक रोपी के गिरेबान तक पहंची जाते हैं लगा जो कि अरनिया के सरोचा पिंडी से आया था जिसमें 18 साल के जगदीश राज को बेरामी से काट कर फैंक दिया था और दो दिन के बाद तीसरे दिन गवर्मन्ट मेडिकल कॉलिज में जगदीश ने दम तोर दिया था वहीं पर अगर बात करें तो पुलीस ने अपनी तीवर कारवाई बताई जिसमें तीन लोगों को पहले ही रासत में ले लिया गया था आज चोता अरोपी जिस पर अरोप थे कि उन चारों ने मिलकर इस वो मारा था इसे काट कर फैंक दिया गया तो उन्हें पुलीस ने आज हिरासत में ले लिया और कहिना की श्रेज आता है एससपी जमू और एसपी जो यहनी के हैड़क्वार्टर ने अगर बात करें तो इशाद राथर जी इसदीप्यो अरस पुरा है इनकी टीम ने पूरी तरह से दिन रात करके इन अरोपियों को अल्टीमेटली दबोची लिया है इसलिए हमने क्याप्शन में लिख्या कि मामला आपके समक्षम रखना चाहेंगे बताना चाहेंगे पिंडी सुरोचा का जो मामला आपके समक्ष रहा था कि 24 जुलाई 2024 को पुली स्टेशन अर्गनिया में संक्या एफायर संक्या नंबर 40 अबलीग 2024 धारा 109 वारते निया सहता के तैत मामला दर्च किया गया था जि किलाश के दुरान उसकी जान चली गई थी यहां यह बताना प्रसंगी है कि आज दिनाग यहीं कतिस जुलाई 2024 को अर्निया पुलीस ने क्या कतित परियासों के बाद चोथे अरोपी सोहन लाल पुत्र परकाश चंद निवासी पिंडी सरोचा अर्निया को गिरफतार कर लिय यहीं पर बताएंगे कि यहां बताना उची थोगा कि पुलीस ने गटना में शामिल तीन अरोपियों को यहीं के बेटा उसकी मा और पिता को पहले ही गरफतार की आतर उनकी पहचान इस परकार की गई थी जिसमें जगमोहन पुत्र परकाश चंद निवासी पिंडी सरोचा अरनिया और आशु देवी पतनी जगमोहन जगमोहन और साथी साथ गारा राम पुत्र जगमोहन निवासी पिंडी सरोचा यह तीन हो यानि माप बाप और पुत्र और उसके बाद एक और व्यक्ति सोहन लाज जिसे आज पुलीस ने पकड़ा है पुलीस ने जांच के दोरा है एक सो तीन में कंवोर्ट होगी है बारती निया सहींता लगा दिये से पहले दारा 109 बियनस के तहत जांच चल रही थी मामले के आगे की जांच जा रही है अब यानि कि जमू कुश्मीर पुलीस ने उक्त मामले में शामिल चार अरोपियों पर मामला दर्श कर लिया है श अगर पुलीस चाहे तो कुछ ही घंटों में या कुछ ही दिनों में उन अरोपियों को दर्द वोजती आपने देखा था उसमें सर्ताल में पूरा पिंडी सरोचा के नहीं बलके चार गाओं के लोग वहां पर माजूद थे रिप्रेजेंटेटिव है थे जिन्होंने साथ पर कहा था कि जल से जल इन अरोपियों को पकड़ा जाए जिन्होंने बड़ी बेरहमी के साथ उस बच्चे को जिसकी उमर 18 साल ती जगदीश राल था जो गरीम माबाप का बच्चा था उसकी गलती यह थी कि उनकी बकरियां उनके उस जगह पर चलीगी जो जगह अकाफ की है बलकि उनकी भी नहीं है पर उकाफ की जगह होने के मकरियां की खेद में चलीगी और बेरहमी के साथ सबजी मुझे गाली यानि मूली गाजर की तरह उस 18 साल के बच्चे को काट कगाड दिया और किस तरह से रो रोका बिलक-बिलका उसका पिता जोते उसका परिवार पु बड़ी घंबीरता से लिया और स्टीप और अरस पुरा उनकी पूरी टीम को पुरी हिदायतें दी के तुरंत इन अरोपियों को पकड़ा जाए जिनों जो भी उस बच्चे की हत्या में शामिल है तो अल्टिमेटली आज क्यो था अरोपी था सो लाल वो भी पुलीस की गिर काई दिन और निया की बात करें बाड़े शेतर की बात करें कोई ना कोई किसी को काड़ देता है क्योंकि उन्हें कानून का डर नहीं है उन्हें पुलीस का डर नहीं है पर इस केस ने कहीना की आप हिला कर पूरे एरिया को रख दिया है आइंदा से उमीद करते हैं कि ऐसी क कोई घटना करम ना हो जिसमें किसी की जान चली जाए पर इसमें जरूर कहेंगे पुलीस के जो अधिकारी हैं और उनका उनका काम को सरहना भी चाहिए क्योंकि हमने देखा था सब्सक्राइब कर रहे तो फिलाल यह जरूर केंगे पुलीस के परियासों से कड़े परियासों से उन चारो अरोपियों को पूरी अर्मिया पुलीस ने दर्द बोचा है तो इसी तरह से हम अपनी पुलीस से जनता को भी कहते हैं कि विश्वास जनता का कईना के पुलीस ने इस केस में जीता है तो इसी तरह बगवार ना करे आने वाले समय में अगर किसी के साथ भी अन्याय होता है तो हम उमीद करते हैं यह पूरी टीम यह पुलीस जो बार्ड जगदीश तो वापिस नहीं आएगा पर आज उसके माता पिता को भी कहीं ना कहीं उन्हें तसली हुई होगी आज जगदीश की आत्मा को भी शांती मिली होगी जिन लोगों ने उसे बेरहमी से वहां काट कर फैंक दिया आज वो सलाखों के पीछे हैं आपका क्या कहना है इस वीडियो को जितना हो सके शेर कीजिएगा जुड़े रियासी हमारे साथ अगले अपडेट के लिए जाहिन जबारत